अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे चैनल को देखने का और Subscribe करने का बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे उम्मीद है आपको हमारे लेसन्स पसंद आते होंगे। आपकी तजावीज़ की रोशनी में मेरी कोशिश है कि हम इनको मज़ीद इम्प्रूव करते रहें। हम अभी भी ए वन की ग्रामर के मौज़ूआत को डिस्कस कर रहे हैं और अभी कुछ वक्त हमें लगेगा ए वन की ग्रामर के मौज़ूआत को मुकम्मल करते हुए। ये आपकी फाउंडेशन है, इसके ऊपर हम कंस्ट्रक्ट करेंगे अपनी बकाया जो ए वन के मौज़ूआत हैं। और ग्रामर ख़त्म होने के बाद मैं आपको मज़ीद जो पार्ट्स हैं ए वन के, यानी लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग, उनके बारे में मैं टिप्स दूंगा और एक प्रैक्टिस करवाऊंगा। तो चलिए आज का ए वन का लेसन शुरू करते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक है Modal Verbs, जिसको German में कहते हैं Modalverben और इंग्लिश में कहते हैं Modal Verbs. देखिए, आपने मुख्तलिफ़ किस्म के वर्ब्स पढ़े हैं। सबसे पहले मैंने आपको रेगुलर वर्ब्स के बारे में बताया था, फॉर मिसाल के तौर पर trinken, lernen, studieren वगैरह। फिर उसके बाद हमने इर्रेगुलर वर्ब सीखे थे, मिसाल के तौर पर fahren, nehmen, essen, wissen वगैरह। और फिर हमने दो हेल्पिंग वर्ब भी सीखे थे, यानी Hilfsverben, वो दो थे sein और haben। तो दोस्तों, इन वर्ब्स की तरह मॉडल वर्ब जो है ये भी एक कैटेगरी ऑफ वर्ब है, यानी ये भी एक किस्म है वर्ब्स की जिनको मॉडल वर्ब कहा जाता है। तो आज हम इन वर्ब्स को सीखेंगे। अच्छी बात यह है कि मॉडल वर्ब सिर्फ छः वर्ब होते हैं जिनको हम मतलब सीखेंगे और उनको अच्छी तरह समझेंगे। तो आज के लेसन के ऑब्जेक्टिव्स कुछ इस तरह से हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि Modal Verbs कौन-कौन से होते हैं और क्या होते हैं। फिर मैं आपको उनकी कॉन्जुगेशन के बारे में कुछ बताऊंगा कि उनको पर्सन के मुताबिक, सब्जेक्ट के मुताबिक कॉन्जुगेट कैसे किया जाता है। फिर उसके बाद हम इनके स्ट्रक्चर पे गौर करेंगे, यानी जुमले हों या सवालात हों तो जिनमें मॉडल वर्ब का इस्तेमाल किया गया हो तो उनको, उनका स्ट्रक्चर क्या होता है। और आखिर में दोस्तों हम Übung करेंगे और कुछ फिल इन the blanks करेंगे, प्रैक्टिस जुमले करेंगे जिसमें आप मुनासिब मॉडल वर्ब का इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
देखिए, ये जो छह वर्ब आपको यहाँ नज़र आ रहे हैं, इनको Modal Verb कहा जाता है। ये छह वर्ब हैं सिर्फ। तो अच्छी बात है, हमें बहुत सारे मुख्तलिफ वर्ब नहीं याद करने, सिर्फ इन छह वर्ब्स के बारे में समझना है। हम एक एक करके इन सब के साथ डील करेंगे। अभी सिर्फ आप ये नोट कर लीजिए कि ये छह वर्ब Modal Verb हैं, यानी कौन कौन से? Können, müssen, dürfen, sollen, wollen और möchten। Once again, können, müssen, dürfen, sollen, wollen और möchten। और आपको मैं ये बताऊं कि Modal Verb एक्चुअली हमें ये बताते हैं कि कुछ करने की अहलियत है या कुछ करने की मजबूरी है या फिर कुछ करने की इजाज़त है या कोई तजवीज़ है या फिर कुछ करने का ख्वाहिश है कुछ करने की। तो दोस्तों, इस किस्म के जो सेंटिमेंट्स होते हैं ना, कुछ करना चाहना, कुछ करने की मजबूरी होना वगैरह, या इजाज़त होना या पाबंदी होना फॉर that matter, तो इस किस्म के जज्बात के इजहार के लिए हम हर ज़ुबान में Modal Verbs का इस्तेमाल करते हैं। और एक चीज़ ध्यान में रखिए कि Modal Verb जो होते हैं ये एक्चुअली एक सॉर्ट ऑफ हेल्पिंग वर्ब होते हैं, क्योंकि ये किसी और वर्ब के साथ कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल होते हैं। तो चलिए हम एक एक वर्ब को अलहदा अलहदा से डील करेंगे। मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा और आप इसको नोट कर लीजिएगा। Können का मतलब है दोस्तों officially to be able to do something, यानी किसी एबिलिटी का होना, कुछ करने की काबिलियत होना। इंग्लिश में जिस तरह होता है I can, I can do this, you can do this. जब आप कहते हो ना I can play cricket, I can sing, तो इसका मतलब है आप अपनी किसी अहलियत का इजहार कर रहे हैं। तो कैन जो इंग्लिश वाला होता है दोस्तों, वो जर्मन में वर्ब है können, और ऑफिशियली हम कहेंगे to be able to do something. अगला वर्ब है müssen। Müssen यानी इंग्लिश में जिसको आप कहते हैं मस्ट, मजबूरी होना। इसकी सरकारी डेफिनेशन है to be forced to do something, कुछ करने की मजबूरी होना। जहां पर भी मजबूरी का इजहार करना होगा आप Modal Verb इस्तेमाल करेंगे, इस्तेमाल करेंगे müssen। अगला Modal Verb है dürfen, यानी इंग्लिश में जिस तरह आप कहते हैं may, I may do this, I may do that, तो dürfen का मतलब होता है to be allowed to do something. अगर इसके साथ nicht लगा दें या आई मे नॉट, तो वो पाबंदी की सेंस में भी इस्तेमाल हो, तो to be allowed to do something या फिर to to be not to be allowed to do something. ठीक है जी। तो dürfen यानी पाबंदी की सेंस में भी और इजाज़त की सेंस में भी।
तो इसके अलावा अगला Modal Verb है ज़ॉलन। ज़ॉलन दोस्तों, जिसको आप इंग्लिश में कह सकते हैं should. I should do this, I should do that, my doctor says I should drink a lot of water. तो दोस्तों हम ऑफिशियली कह सकते हैं कि ज़ॉलन का मतलब है to be advised to do something, यानी कुछ करने का मशवरा होना। कोई पाबंदी नहीं है, कोई मजबूरी नहीं है, कोई किसी काबिलियत की बात नहीं हो रही, लेकिन एडवाइस है, अगर आप चाहें तो करें, चाहें तो ना करें। तो ज़ॉलन का मतलब होता है to be advised to do something, यानी इंग्लिश में जिस तरह शुड होता है। अगला Modal Verb है वॉलन, यानी to want to do something, यानी कुछ करना चाहना, मैं ये करना चाहता हूँ, मैं वो करना चाहता हूँ, I want to do this, I want to do that. तो इसका इजहार आप करते हैं इस्तेमाल करके वॉलन का। तो वॉलन को भी हम अलहदा देखेंगे, इसकी मिसालें भी देखेंगे। लास्ट वाला वर्ब है दोस्तों Modal Verb möchten, यानी I would like to, यानी आप ये कह सकते हैं to desire to do something, to like to do something, यानी कुछ करने की ख्वाहिश रखना। Ich möchte this, ich möchte that, I would like this, I would like that, ये किसी डिजायर का इजहार करता है। आपको बहुत सी किताबों में दोस्तों mögen भी मिलेगा। Mögen और möchten बिल्कुल सिमिलर हैं। टेक्निकली mögen Modal Verb है और möchten एक उसका फॉर्म है, लेकिन ये आपको कुछ किताबों में möchten मिलता है और कुछ किताबों में आपको mögen मिलेगा। आप बिल्कुल ना घबराइएगा, दोनों का एक ही मतलब है। Möchten या mögen का मतलब है to desire to do something, कुछ करने की ख्वाहिश रखना। और एक चीज मैं आपको और बताता चलूं, वॉलन और möchten या mögen बिल्कुल बहुत सिमिलर चीजें हैं। वॉलन जरा कुछ ब्लंट है, I want to do this, I want to do that, और möchten जरा पोलाइट है, I would like to do this. I तो आप ज़हन में रखिए कि वॉलन और möchten verb के तौर पर दोनों टोटली एक दूसरे के साथ इंटरचेंजेबल हैं। चलिए अब हम इनको अलग अलग करके इन पे गौर करते हैं। Können, जैसा मैंने कहा können का मतलब है कैन, यानी to be able to do something, कुछ करने की काबिलियत होना। अब इसकी कॉन्जुगेशन पे गौर कीजिए। देखिए Modal Verb की कॉन्जुगेशन में खास बात यह है कि इसमें फर्स्ट पर्सन और थर्ड पर्सन एक ही होता है। आपने देखा मैंने ich kann लिखा है और er es sie के साथ भी kann लिखा है, यानी आपने I can कहना हो तो आप कहेंगे ich kann, और he can, she can, it can कहना हो तो वो भी यही है, er es sie kann। तो चलिए सबसे पहले कॉन्जुगेशन पे गौर करते हैं।
Ich kann, du kannst, er es sie kann, wir können, ihr könnt और sie sie können। देखिए, मैं कर सकता हूं, मैं कर सकता हूं, I can do, क्या होगा? Ich kann। तुम कर सकते हो या तुम कर सकती हो, du kannst। वो कर सकता है या कर सकती है, er es sie kann, ये सेम है ich वाला। हम कर सकते हैं, wir können। तुम लोग कर सकते हो, ihr könnt, तुम लोग कर सकते हो, ये बिल्कुल नॉर्मल जनरल कॉन्जुगेशन की तरह है। और आप कर सकते हैं या वो लोग कर सकते हैं, sie sie können। तो आपने देखा कि अगर आप können के साथ kann याद कर लें, यानी ich kann याद कर लें, तो आपके लिए सारी कॉन्जुगेशन बहुत आसान हो जाएगी। देखिए, ich के साथ आ जाएगा kann और du के साथ तो आपको मालूम है कि एस टी लग जाता है एंड में, तो आप इसी को बना दीजिए du kannst। और er es sie जिस तरह मैंने कहा वो तो सेम है, वो वही है, तो वो क्या होगा? Er es sie kann। और इसके बाद दोस्तों जो वियर, ईयर और जी जी के साथ है, ये अकॉर्डिंग टू रूल है, इसमें आपको याद करने की इतना ज़रूरत नहीं है, ये वही जो रेगुलर वर्ब का नॉर्मल सा रूल है ये उसके मुताबिक है। तो देखा जाए तो अगर आप können के साथ kann याद कर लें तो आपको सारी कॉन्जुगेशन याद हो जाती है। एक लास्ट टाइम पढ़ लेते हैं। Ich kann, du kannst, er es sie kann, wir können, ihr könnt और sie sie können। अगर आप जुमले में इस्तेमाल करेंगे तो पर्सन के मुताबिक ज़ाहिर इस्तेमाल करेंगे। मिसाल के तौर पर अगर मैं कहना चाहूँ कि मैं आज नहीं आ सकता, यानी I am not able to come today, तो आप कहेंगे ich kann heute nicht kommen। Ich kann heute nicht kommen, मैं आज नहीं आ सकता। Ich kann heute nicht kommen। तुम आज नहीं आ सकते या आ सकती, du kannst heute nicht kommen। वो आज नहीं आ सकता या वो आज नहीं आ सकती, er es sie kann heute nicht kommen। हम आज नहीं आ सकते, wir können heute nicht kommen। Ihr könnt heute nicht kommen, यानी तुम लोग आज नहीं आ सकते। और आप नहीं आज आ सकते, Sie können heute nicht kommen, और वो लोग आज नहीं आ सकते, Sie können nicht kommen। आपने देखा कि हम आपकी स्ट्रक्चर पे ज़रा गौर कीजिए। आपको पता है कि हमने आपको हमेशा बताया है कि German Language में वर्ब, एक सेंटेंस में, एक स्टेटमेंट में verb always at the second place. तो अगर आप Modal Verb इस्तेमाल कर रहे हैं तो दोस्तों आपने सेकंड प्लेस पर Modal Verb लगाना होगा अकॉर्डिंग टू the person, और जो एक्चुअल वर्ब है वो सेंटेंस के एंड में चला जाएगा। ये देखिए मैंने रेड में जो लिखा हुआ है, मैं आज नहीं आ सकता, ich kann heute nicht kommen। देखिए सेकंड प्लेस पर kann लग गया और कॉमन एंड में चला गया। उसको आपने कॉन्जुगेट नहीं करना, वो बिल्कुल अपने जनरल इन्फिनिटिव फॉर्म में होगा। तुम आज नहीं आ सकते, du kannst heute nicht kommen। आप जो भी इस्तेमाल कर लें पर्सन, आप देखें सेकंड प्लेस पर वर्ब आ जाएगा और एक्चुअल वर्ब एंड में चला जाएगा। इसमें अगर आप nicht निकाल दें तो ये फिर पॉजिटिव सेंस में हो जाएगा। Ich kann heute kommen का मतलब है मैं आज आ सकता हूं। Ich kann heute nicht kommen, मैं आज नहीं आ सकता। तो ये दोस्तों können का स्ट्रक्चर है थोड़ा सा, और अब können का मतलब भी आपको क्लियर हो गया। Können यानी can, to be able to do something, कुछ करने की काबिलियत होना। और मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप können के साथ kann याद कर लें तो आपके लिए सब इजी हो जाएगा। Ich kann, du kannst, er, sie kann, wir können, ihr könnt और sie, sie können। और दोस्तों इसमें जैसा मैंने आपको पॉइंट आउट किया कि फर्स्ट और थर्ड पर्सन मॉडल, तमाम Modal Verbs में बिल्कुल एक होते हैं। तो चलिए अब इसके कुछ स्ट्रक्चर के ऊपर बात करते हैं। देखें, अगर मैं Modal Verb können किसी जुमले में इस्तेमाल ना करूं तो वो मिसाल के तौर पर इस तरह का जुमला हो सकता है, ich spiele Cricket। Ich spiele Cricket का मतलब है दोस्तों कि मैं क्रिकेट खेलता हूं या खेल रहा हूं। आपको पता है German Language में कंटिन्यूअस प्रेजेंट टेंस नहीं होता, वो प्रेजेंट टेंस और कंटिन्यूअस प्रेजेंट टेंस एक ही होता है। Ich spiele Cricket यानी मैं क्रिकेट खेलता हूं या फिर खेल रहा हूं। अब इसमें अगर मैं काबिलियत का इजहार करना चाहता हूं कि I am able to play cricket या मुझे खेल सकता हूं, मुझे खेलना आता है, तो मैं कहूंगा ich kann Cricket spielen। यानी ich spiele Cricket में कोई अहलियत की बात नहीं हो रही, लेकिन ich kann Cricket spielen में अहलियत की बात हो रही है, काबिलियत की बात हो रही है। तो आप देखें सेकंड प्लेस पर आ गया kann और एक्चुअल वर्ब spielen खेलना, वो देखिए एंड में चला गया जनरल फॉर्म में। तो इस कॉम्बिनेशन को आप ध्यान में रखिए कि Modal Verb हमेशा किसी नॉर्मल वर्ब के कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल होता है। कभी-कभी अगर आपको एंड में कोई एक्चुअल वर्ब नजर ना आए तो वो तब होता है जब वो अंडरस्टूड होता है कि कौन सा वर्ब है, उस सूरत में आप बगैर वर्ब के भी लिख देते हैं, लेकिन नॉर्मली Modal verb is suppose to be used together with another verb. तो एक और अब क्वेश्चन क्वेश्चनल प्रोनाउन was के साथ देख लें, यानी W-Frage देखें कैसे बनते हैं। अगर मैं कहूं was spielen Sie, was spielen Sie, यानी आप क्या खेल रहे हैं या खेलते हैं, तो ये इसमें मैं कोई Modal Verb का इस्तेमाल नहीं कर रहा और इसमें कोई मैं अहलियत काबिलियत की बात भी नहीं कर रहा। लेकिन अगर मैं कहना चाहूँ क्या आप आप क्या खेल सकते हैं, आप क्या खेल सकते हैं, तो दोस्तों उसके लिए फिर मैं कहूँगा was können Sie spielen, was können Sie spielen, यानी आप क्या खेल सकते हैं। वही बात स्ट्रक्चर पे गौर कीजिए, सबसे पहले क्वेश्चन क्वेश्चनल प्रोनाउन आ गया was, सेकंड प्लेस पे Modal Verb आ गया Sie के मुताबिक यानी können, was, और थर्ड प्लेस पर पर्सन आ गया was können Sie, और एंड में वर्ब आ गया जनरल फॉर्म में। Modal Verb में यही खास बात है कि एक्चुअल वर्ब एंड में आएगा। Was können Sie spielen, आप क्या खेल सकते हैं। अगर आप Ja nein Frage बनाना चाह रहे हैं, यस नो क्वेश्चन, तो आपको पता है कि यस नो क्वेश्चन तो जनाब वर्ब से स्टार्ट होता है। मिसाल के तौर पर spielen Sie Cricket, spielen Sie Cricket, क्या आप क्रिकेट खेल रहे हैं या क्या आप क्रिकेट खेलते हैं। तो इसमें देखिए कोई काबिलियत का जिक्र नहीं है। लेकिन अगर मैं कहूँ क्या आप क्रिकेट खेल सकते हैं, क्या आपको क्रिकेट खेलना आता है, तो उसके लिए मैं कहूँगा können Sie Cricket spielen, können Sie Cricket spielen। तो ये देखिए मैंने, आपको पता है यस नो क्वेश्चन क्योंकि वर्ब से स्टार्ट होता है, तो अगर आप Modal Verb इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर वो आप Modal Verb से इस्तेमाल स्टार्ट करेंगे और एक्चुअल वर्ब हमेशा की तरह एंड में रहेगा। तो इस तरह से यह स्ट्रक्चर उम्मीद है आपको कुछ थोड़ा सा क्लियर हो गया होगा। Modal Verb सेकंड प्लेस पर आता है नॉर्मल वर्ब की जगह, और एक्चुअल वर्ब जो है या नॉर्मल वर्ब वो एंड में चला जाता है जनरल फॉर्म में। और यस नो क्वेश्चन क्योंकि स्टार्ट ही वर्ब से होता है, तो उस सूरत में अगर आप Modal Verb इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो Modal Verb से इस्तेमाल होगा, स्टार्ट होगा पर्सन के मुताबिक। तो ये स्ट्रक्चर ज़रा ज़हन में रखिएगा। तमाम Modal Verbs का स्ट्रक्चर इसी तरह से सिंपल है। मैं आपको एक चीज़ दोस्तों बताना बताता चलूँ कि इंग्लिश लैंग्वेज में जब हम Modal Verb इस्तेमाल करते हैं ना, I can, I must, I should वगैरह, तो उसके फ़ौरन बाद हम एक्चुअल वर्ब भी इस्तेमाल कर लेते हैं। इस तरह I must go, you should eat, I can play cricket. तो आपने देखा इंग्लिश में जब हम Modal Verb इस्तेमाल करते हैं तो उसके फ़ौरन बाद हम एक्चुअल वर्ब भी इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन जर्मन में ऐसा नहीं है दोस्तों। जर्मन में आपको सेकंड प्लेस पर Modal Verb इस्तेमाल करना है और एक्चुअल वर्ब आपने एंड में लिखना है। तो ये ज़रा जहन में रखिएगा। तो ये था Modal Verb können। चलिए अब अगले Modal Verb को देखते हैं। ये है müssen। Müssen, ये यू पे उमलाउट है दोस्तों, ये मुसन नहीं है आपने पढ़ना, ये müssen है, यू है। तो müssen जिसको इंग्लिश में आप कहते हैं मस्ट, यानी मजबूरी का इजहार होता है। तो to be forced to do something, कुछ करने की मजबूरी होना, इसका इजहार हम Modal Verb müssen से करते हैं। मिसाल के तौर पर मुझे घर जाना ज़रूरी है, मुझे घर जाने की मजबूरी है, तो मैं क्या कहूँगा, ich muss nach Hause gehen। Ich muss nach Hause gehen। आप देखिए उसी können की तरह ही है, यानी सेकंड प्लेस पर वर्ब लग गया müssen according to the person ich, और उसके बाद एक्चुअल वर्ब gehen and में लगाना है आपने जुमले के, ich muss nach Hause gehen। अच्छा दोस्तों, können की तरह इधर भी müssen में भी मैं आपको तजवीज़ दूंगा कि आप सिर्फ याद कर लीजिए muss, müssen के साथ muss याद कीजिए। ये पहले एस सेट से लिखा जाता था, मगर अब एस सेट क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता जर्मन जुबान से ख़त्म किया जा रहा है, तो आजकल इसको डबल एस से ही लिखते हैं। Ich muss का मतलब है I must, और du के साथ आपको पता है एस टी लग जाता है, मगर muss में ऑलरेडी एक दो दफ़ा एस लगा हुआ है, तो फिर इसमें आप तीसरा एस ना लगाइएगा। तुम्हें करना मजबूरी है कहने के लिए आपको आप कहें du musst, सिर्फ टी लगा दीजिए। अच्छा, er es और sie यानी थर्ड पर्सन के साथ तो वही लगेगा muss, और बाकी तीनों आपको पता है अकॉर्डिंग टू रूल हैं, यानी wir müssen, ihr müsst और sie sie müssen। तो दोस्तों वंस अगेन गो थ्रू करते हैं। Ich muss, du musst, er es sie muss, wir müssen, ihr müsst और sie sie müssen। जुमला मिसाल के तौर पे यूं हो सकता है, मुझे घर जाने की मजबूरी है, ich muss nach Hause gehen। तुम्हें घर जाने की मजबूरी है, du musst nach Hause gehen। Second place पे देखें musst यानी वर्ब müssen आ गया और आखिर में gehen। Er es sie muss nach Hause gehen यानी उसे घर जाने की मजबूरी है। Wir müssen, wir müssen nach Hause gehen, हमें घर जाना जरूरी है।
Ihr müsst nach Hause gehen, तुम लोगों को घर जाना ज़रूरी है। और Sie, Sie müssen nach Hause gehen, आपको या उन लोगों को घर जाना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों आपने देखा ये Modal Verb müssen जो है ये मजबूरी का इजहार करता है। तो जिस जुमले में भी आपको मजबूरी का इजहार करना हो तो आप उसमें वर्ब müssen ऐड करेंगे और उसको एक्चुअल वर्ब के साथ जोड़ेंगे। एक्चुअल वर्ब एंड में जाएगा और सेकंड प्लेस पे Modal Verb müssen आएगा। चलिए अब इसके भी कुछ जुमलों को देखते हैं। मैंने एक तरफ Modal Verb के बगैर जुमले लिखे हैं और उन्हीं जुमलों को अगर हम Modal Verb के साथ इस्तेमाल करें तो वो आपको राइट साइड पर नजर आ रहे हैं। Ich warte hier, ich warte hier, warten यानी इंतजार करना। Ich warte hier, मैं यहाँ इंतजार कर रहा हूँ या कर रही हूँ। इसमें देखिए कोई किसी किस्म की कोई मजबूरी का इजहार नहीं है। लेकिन अगर मैं कहना चाहूँ कि मुझे यहाँ इंतज़ार करने की मजबूरी है, यानी मुझे ज़बरदस्ती यहाँ पर रुकना है, तो वो क्या होगा? Ich muss hier warten। Second place पे लगा दीजिए Modal Verb muss ich के मुताबिक, और warten जो एक्चुअल वर्ब है उसको एंड में लगाइए। Ich muss hier warten, मुझे यहाँ इंतज़ार करना ज़रूरी है या इंतज़ार करने की मजबूरी है। W-Frage देखिए वो किस तरीके से बनते हैं। मिसाल के तौर पर wohin gehen Sie, wohin gehen Sie, आप किधर को जा रहे हैं, आप कहाँ जा रहे हैं, wohin gehen Sie। और अगर आप कहना चाहें कि आपको किधर जाने की मजबूरी है, किधर जाना ज़रूरी है आपका, तो आप कह सकते हैं wohin müssen Sie gehen, wohin müssen Sie gehen। Sie के मुताबिक müssen हो गया और gehen अब मैंने एंड पे लगा दिया, wohin müssen Sie gehen। एक और जुमला देखते हैं, schlafen Sie, या नाइन Frage हो गया, schlafen Sie यानी आप क्या आप सो रहे हैं, तो या Sie क्या आप लोग सो रहे हैं या आप सो रही हैं, सब ये सब के लिए Sie लगेगा। तो अगर आपने अब मजबूरी का इजहार करना है तो आप दूसरे को पूछ सकते हैं क्या आपका सोना ज़रूरी है, यानी müssen Sie schlafen, must you sleep, English में कहेंगे मस्ट you sleep. तो इसमें देखिए मैंने मजबूरी का इजहार कर दिया। तो इनको ज़रा एक दफ़ा तसलसल से देख लेते हैं। वंस अगेन, ich warte hier, और आप müssen के साथ कहेंगे ich muss hier warten, यानी मुझे यहाँ इंतजार करना जरूरी है, I must wait here. Wohin gehen Sie, where are you going to, आप किधर को जा रहे हैं। Wohin müssen Sie gehen, where must you go, English में आप कहेंगे, या आपको किधर जाना जरूरी है। Schlafen Sie, are you sleeping.
तो इसका müssen के साथ होगा müssen Sie schlafen, यानी मस्ट you sleep, क्या आपका सोना ज़रूरी है। तो आप देखिए इस तरीके से हम किसी भी नॉर्मल जुमले को हम Modal Verbs के साथ अटैच कर सकते हैं, इजहार करने के लिए किसी मजबूरी का, किसी काबिलियत का या किसी ख्वाहिश का। चलिए अब अगला Modal Verb देखते हैं, dürfen। दोस्तों dürfen के दोनों मतलब हैं, यानी कुछ करने की इजाज़त होना या फिर कुछ करने की पाबंदी होना। तो dürfen to be allowed to do something या to be forbidden to do something. अगर आप दरवाजे में खड़े हों और आप कहें may I come in please, may I come in please, तो एक्चुअली आप इजाज़त ले रहे हैं अंदर आने की। तो इंग्लिश में may, may I do this, may I do that, ये इजाज़त लेना है। You may not do it, ये देखिए इसमें वो नॉट लग गया ना साथ, तो वो पाबंदी की सेंस में आ गया। तो जर्मन में भी साथ अगर निगेशन की कोई चीज़ लगा दें तो वो फॉरबिडन की सेंस में आ जाता है, और अगर ना लगाएं तो वो इजाज़त की सेंस में आ जाता है। तो dürfen, दोस्तों dürfen के साथ आपने याद करना है ये लफ्ज़ darf, ich darf। Darf का मतलब समझिए तकरीबन may, I may, I am allowed to, ich darf, मुझे इजाज़त है, ich darf। तुम्हें इजाज़त है, एस टी लगा दीजिए साथ, du darfst। उसे इजाज़त है, er es sie darf, ये वो सेम है फर्स्ट एंड थर्ड पर्सन। हमें इजाज़त है, wir dürfen। तुम लोगों को इजाज़त है, ihr dürft। आप लोगों को इजाज़त है या उन लोगों को इजाज़त है, sie sie dürfen। तो दोस्तों dürfen का मतलब है किसी चीज़ को करने की इजाज़त होना या फिर पाबंदी होना। अगर आप nicht लगा देंगे तो वो पाबंदी की सेंस में। Ich darf का मतलब है मुझे इजाज़त है, ich darf nicht का मतलब है मुझे इजाज़त नहीं है, यानी पाबंदी है। Du darfst तुम्हें इजाज़त है, du darfst nicht तुम्हें पाबंदी है। तो इसका जुमला मिसाल के तौर पर ये मैंने आपको एक यहाँ लिखा है। अगर मैं कहूँ ich darf hier nicht rauchen, ich darf rauchen यानी सिगरेट नोशी करना, स्मोकिंग करना। Ich darf hier nicht rauchen का मतलब है मुझे यहाँ पर स्मोकिंग करने की, सिगरेट नोशी की इजाज़त नहीं है। तुम्हें यहाँ पर सिगरेट नोशी की इजाज़त नहीं है, du darfst hier nicht rauchen। उसे यहाँ पर सिगरेट नोशी की इजाज़त नहीं है, er es sie darf hier nicht rauchen। आप देखें सेकंड प्लेस पे वर्ब dürfen आएगा पर्सन के मुताबिक और rauchen and में चला जाएगा। हमें यहाँ पर सिगरेट नोशी की इजाज़त नहीं है या हमें इधर सिगरेट नोशी की इजाज़त नहीं है, wir dürfen hier nicht rauchen यानी we may not smoke here.
तुम लोगों को यहाँ पर सिगरेट नोशी की इजाज़त नहीं है, Ihr dürft hier nicht rauchen। आप लोगों को इजाज़त नहीं है, Sie dürfen nicht rauchen। और उन लोगों को इजाज़त नहीं है, वो भी यही होगा, Sie dürfen nicht rauchen। तो दोस्तों ये वर्ब dürfen, Modal Verb dürfen, उम्मीद है आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए इसके भी कुछ जुमलों को नजर मारते हैं। Modal Verb के बगैर मिसाल के तौर पर er raucht nicht, वो सिगरेट नोशी नहीं करता, वो स्मोकिंग नहीं करता। He does not smoke, er raucht nicht। He is not smoking या he does not smoke, दोनों का एक ही बनेगा, er raucht nicht। अब इसमें अगर मैं पाबंदी का कुछ इजहार करना चाहूँ तो वो कैसे होगा? Er darf nicht rauchen, er darf nicht rauchen। Second place पे dürfen लगाइए er के मुताबिक और एंड में वर्ब ले जाइए rauchen। Er darf nicht rauchen, यानी उसे सिगरेट नोशी की इजाज़त नहीं है। अगला जुमला W-Frage किस तरह से बन सकता है? Wo parke ich mein Auto, यानी मैं अपनी गाड़ी कहाँ पार्क करूं। Wo parke ich mein Auto, इसमें देखिए कोई Modal Verb नहीं है, लेकिन अगर मैं कहना चाहूँ कि मुझे कहाँ पर गाड़ी पार्क करने की इजाज़त है, मुझे अपनी गाड़ी कहाँ पार्क करने की इजाज़त है, तो मैं कह सकता हूँ Wo darf ich mein Auto parken, Wo darf ich mein Auto parken। एक और Ja Nein Frage देख लीजिए। Ja Nein Frage मिसाल के तौर पर Trinken Sie Wein, क्या आप वाइन या शराब पी रहे हैं या पीते हैं? Trinken Sie Wein। तो इसमें अगर आप मजबूरी का इजहार करना चाहें या पाबंदी का इधर इजहार करना चाहें तो आप कह सकते हैं Dürfen Sie Wein trinken, dürfen Sie Wein trinken, यानी once again trinken Sie Wein का मतलब है क्या आप वाइन या शराब पीते हैं या पी रहे हैं, लेकिन क्या आपको शराब पीने की इजाज़त है, तो इसको आप कहेंगे dürfen Sie Wein trinken। तो ये कुछ थोड़े से जुमले थे, आप उम्मीद है आपको इससे वर्ब dürfen को समझने की आसानी होगी होगी। चलिए अगला वर्ब देखते हैं। ये है जी sollen। Sollen, sollen होता है should, sollen should, ठीक है ना। आ, यानी कुछ करने की एडवाइस होना, मशवरा होना, ठीक है ना। तो अगर मैं कहना चाहूँ कि मुझे बहुत सा पानी पीना चाहिए, मुझे बहुत सा पानी पीना चाहिए, तो मैं कहूँगा ich soll viel Wasser trinken, ich soll viel Wasser trinken, यानी मुझे बहुत सा पानी पीना चाहिए। ये ज़ोलन जो है ना, ये मशवरे का एक एक्सप्रेस करता है, कुछ करने, कुछ करने का मशवरा होना है, एडवाइस होना। Ich soll viel Wasser trinken, viel Wasser यानी लॉट ऑफ वाटर, तो I should drink a lot of water. तुम्हें बहुत सा पानी पीना चाहिए, du sollst viel Wasser trinken, du sollst viel Wasser trinken। उसे बहुत सा पानी पीना चाहिए, er soll viel Wasser trinken, er soll viel Wasser trinken। हमें बहुत सा पानी पीना चाहिए, wir sollen viel Wasser trinken। तुम लोगों को बहुत सा पानी पीना चाहिए, ihr sollt viel Wasser trinken। आप लोगों को बहुत सा पानी पीना चाहिए, Sie sollen viel Wasser trinken। और उन लोगों को बहुत सा पानी पीना चाहिए, Sie sollen viel Wasser trinken। तो आपने देखा बहुत आसान है। सेकंड प्लेस पर वर्ब sollen लगाइए, पर्सन के मुताबिक, सब्जेक्ट के मुताबिक, और वर्ब trinken and में ले जाइए। और इसमें भी दोस्तों बाकियों की तरह sollen के साथ मैं आपको तजवीज़ दूंगा कि आप soll याद कर लीजिए। Soll का मतलब होता है should, I should do this, I should do that, ठीक है ना, ich soll, ठीक है। और इधर भी नोट कीजिए फर्स्ट पर्सन और थर्ड पर्सन एक ही है। चलिए अब इसी को जरा कुछ जुमले इसके देखते हैं। Er studiert in Deutschland, er studiert in Deutschland, वो जर्मनी में स्टडी कर रहा है या करता है। तो इसमें देखें कोई किसी किस्म की एडवाइस या मशवरा तो शामिल नहीं है ना, ये तो एक स्टेटमेंट है। Er studiert in Deutschland, वो जर्मनी में पढ़ता है या पढ़ रहा, पढ़ रहा है। लेकिन अगर मैं कहना चाहूं उसे जर्मनी में पढ़ना चाहिए, ये एडवाइस है, तो मैं कहना चाहूंगा he should study in Germany. तो वो मैं कैसे कहूंगा, er soll in Deutschland studieren, er soll in Deutschland studieren, उसे जर्मनी में पढ़ाई करनी चाहिए, er soll in Deutschland studieren।
W-Frage देख लीजिए, Was essen wir heute? Was essen wir heute? हम आज क्या खा रहे हैं? तो अगर आप इसमें एडवाइस शामिल करना चाहते हैं तो आप कहेंगे Was sollen wir heute essen? Was sollen wir heute essen? What should we eat today? अच्छा, यस, अगर आप इसको यस नो क्वेश्चन बनाना चाह रहे हैं, जिस तरह Ja nein Frage, तो उसकी मिसाल ये है कि lernst du Deutsch? Lernst du Deutsch? क्या तुम जर्मन सीख रहे हो या सीखते हो? ये देखिए एक Ja nein Frage है, वर्ब से स्टार्ट हो रहा है। तो अगर आपने इसमें Modal Verb sollen इस्तेमाल करना है, यानी कुछ मशवरा इंक्लूड करना है, तो फिर आप वो sollen से स्टार्ट करेंगे और आप कहेंगे Sollst du Deutsch lernen? Sollst du Deutsch lernen? यानी क्या तुम्हें जर्मन सीखनी चाहिए, क्या तुम्हें जर्मन सीखनी चाहिए? Sollst du Deutsch lernen? Should you learn German? English में आप कहेंगे। तो दोस्तों इस किस्म से देखा ये बिल्कुल सब Modal Verbs में सिमिलर है, इसी पैटर्न पे। बस आपने ये गौर करना है कि सिचुएशन क्या है। अगर मजबूरी का इजहार है तो आप कोई और Modal Verb इस्तेमाल नहीं कर सकते सिवाय müssen के। अगर किसी काबिलियत की बात हो रही है, अहलियत की बात हो रही है, तो आप कहेंगे können। अगर पाबंदी की या इजाज़त की बात हो रही है तो आप कहेंगे dürfen। तो ये ज़रा ध्यान में रखिएगा। तो इसके अलावा sollen के बाद चलिए अब नेक्स्ट वाला वर्ब देखते हैं। ये है जी wollen। Wollen का मतलब है दोस्तों to want to, I want to do this, I want to do that, यानी इंटेंशन होना, to want to do something, यानी कुछ करना चाहना, मैं ये करना चाहता हूं, मैं वो करना चाहता हूं। ये Modal Verb है wollen। इसमें दोस्तों आपने सिर्फ याद कर लेना है will, ich will। ज़हन में रखिए ये will German वाला, इसका इंग्लिश वाले विल से कोई ताल्लुक नहीं है। Ich will का मतलब होता है जर्मन में I want to, ich will, I want to. मैं आज नाश्ता नहीं करना चाहता। Frühstücken यानी नाश्ता करना। Frühstück पता है ना आपको, नाश्ते को कहते हैं, और नाश्ता करना ये एक वर्ब है frühstücken। मैं आज नाश्ता नहीं करना चाहता। Ich will heute nicht frühstücken। तुम आज नाश्ता नहीं करना चाहते या चाहती, du willst heute nicht frühstücken।
हम आज नाश्ता नहीं करना चाहते, Wir wollen heute nicht frühstücken। वो आज नाश्ता नहीं करना चाहते या चाहती, Er या er sie will heute nicht frühstücken। ये थर्ड पर्सन और फर्स्ट पर्सन देखिए सब और Modal Verbs की तरह एक ही है। तुम लोग नाश्ता नहीं करना चाहते, Ihr wollt heute nicht frühstücken। और आप लोग आज नाश्ता नहीं करना चाहते, Sie wollen heute nicht frühstücken। और वो लोग नाश्ता नहीं करना चाहते, Sie wollen heute nicht frühstücken। तो दोस्तों wollen के साथ आपने मेहरबानी से विल याद करना है और do के साथ एस टी लग जाएगा तो वो du willst हो जाएगा, er es sie तो वही है विल, और बाकी वैसे ही अकॉर्डिंग टू रूल है। Wir wollen, ihr wollt और sie sie wollen, ये आपकी इसकी कॉन्जुगेशन आपके लिए बिल्कुल आसान हो जाती है। तो चलिए अब wollen से मुतालिक कुछ जुमले देखते हैं, कुछ Modal Verb के बगैर और कुछ Modal Verb wollen के समेत। Er fliegt nach Amerika, यानी वो उड़कर हवाई जहाज में वो अमेरिका जा रहा है। Er fliegt nach Amerika। तो अगर आप कहना चाहें कि वो अमेरिका जाना चाहता है तो वो होगा Er will nach Amerika fliegen। Er will nach Amerika fliegen। वो अमेरिका जाना चाहता है, Er will nach Amerika fliegen। एक और जुमला देखिए, ये W-Frage है। Wann spielst du Cricket? तुम कब खेलते हो क्रिकेट? तुम कब खेलते हो क्रिकेट? Spielen यानी खेलना। Wann spielst du Cricket? तो अगर आप कहना चाहें तुम कब क्रिकेट खेलना चाहते हो, Wann willst du Cricket spielen? Wann willst du Cricket spielen? Second place पर wollen आ गया du के मुताबिक और spielen देखिए एंड में चला गया। Ja nein Frage देखिए, Essen Sie nichts, nichts यानी नथिंग। Essen Sie nichts यानी will you not eat anything, are you not eating anything? Essen Sie nichts, क्या आप कुछ नहीं खाएंगे या खा रहे, दोनों सेंस में दोस्तों। तो इसमें अगर आपने अब कुछ ख्वाहिश का इजहार करना है तो आप कहेंगे Wollen Sie nichts essen? Don't you want to eat anything? Wollen Sie nichts essen? Don't you want to eat anything? क्या आप कुछ भी नहीं खाना चाहते? तो ये आपने देखा wollen का इस्तेमाल कुछ इस तरह से हमने किया है। कुछ जुमले बगैर Modal Verb के हैं और कुछ Modal Verb के साथ हैं। अगर आपको एक जुमला दिया जाए Modal Verb के बगैर तो उसकी सिचुएशन को देखते हुए आप उसमें मुनासिब Modal Verb इस्तेमाल करके उसको बना सकते हैं।
चलिए अब आखिरी Modal Verb देखते हैं, यानी möchten। जैसा मैंने आपको बताया था, ये कुछ किताबों में आपको mögen भी मिलेगा। Möchten और mögen similar चीजें हैं। Möchten और mögen दोनों का मतलब है to like to do something, यानी to desire to do something, कुछ करने की ख्वाहिश करना, कुछ करना पसंद करना। मिसाल मिसाल के तौर पे Ich möchte den Computer kaufen, यानी मैं कंप्यूटर खरीदना चाहता हूं। Ich möchte den Computer kaufen। आप देखें ich के साथ क्या हो गया, möchte। तो दोस्तों möchten के साथ आपने याद करना है möchte। Ich möchte den Computer kaufen, I would like to buy the computer। अगर मैं कहूँ ना सिंपली ich kaufe den Computer, ये एक स्टेटमेंट है, इसमें तो मतलब है कि मैं खरीद रहा हूँ जब एक कंफर्म चीज़ है। लेकिन ich möchte den Computer kaufen ये ख्वाहिश का इजहार करता है अभी, यानी कंप्यूटर आपने खरीदा नहीं है। तुम कंप्यूटर खरीदने की ख्वाहिश रखते हो, du möchtest den Computer kaufen। इसमें आप एस टी के बजाय ई एस टी दोस्तों एंड में लगानी है आपने। Du möchtest den Computer kaufen। वो कंप्यूटर खरीदना चाहता है, er es sie möchte den Computer kaufen। हम कंप्यूटर खरीदना चाहते हैं, wir möchten den Computer kaufen। तुम लोग कंप्यूटर खरीदना चाहते हो, ihr möchtet den Computer kaufen। और आप कंप्यूटर खरीदना चाहते हैं, Sie möchten den Computer kaufen। जैसा आपको मैंने बार बार कहा, first and third person same है। Möchten के साथ दोस्तों आपने möchte याद करना है। चलिए इसके भी कुछ जुमले देखते हैं। Ich trinke Kaffee, ich trinke Kaffee, यानी मैं कॉफ़ी पीता हूं या पी रहा हूं। तो दोस्तों इसमें अगर आपने ख्वाहिश का इजहार करना है तो आप कहेंगे ich möchte Kaffee trinken, ich möchte Kaffee trinken, मैं यानी कॉफ़ी पीना चाहता हूं। Was nimmst du, तुम क्या लोगे या तुम क्या ले रहे हो, was nimmst du, तो आप कह सकते हैं was möchtest du nehmen, was möchtest du nehmen, यानी तुम क्या लेना चाहोगे या तुम क्या लेना पसंद करोगे। दोस्तों möchten जो है ना ये पोलाइटनेस के इजहार के लिए भी बहुत इस्तेमाल होता है। आप क्या लेना पसंद करेंगे, आप क्या लेना चाहेंगे, इसमें आप möchten इस्तेमाल करेंगे, was möchtest du। Kaufen Sie die Blumen, kaufen Sie die Blumen, क्या आप फूल खरीदेंगे।
तो इसको मैं would you like to, do you want to buy the flowers, Blumen flowers, तो आप इसमें अगर इजहार करना चाहते हैं ख्वाहिश का तो आप कहेंगे möchten Sie die Blumen kaufen, यानी would you like to buy the flowers, möchten Sie die Blumen kaufen। तो दोस्तों ये Modal Verb थे। मैंने आपको जिस तरह शुरू में बताया था, बस ये जहन में रखिए Modal Verb कुछ करने की काबिलियत या मजबूरी या इजाज़त या पाबंदी या ख्वाहिश, ठीक है ना, या पसंदीदगी, ये इन चीज़ों का इजहार ना हम Modal Verb के ज़रिए करते हैं। और ये छः ही Modal Verb हैं, जैसा आपने सीखे, können, müssen, dürfen, sollen, wollen और möchten। तो ये छह Modal Verb को हमने ज़रा थोड़ा सा इनके बारे में पढ़ा। चलिए अब मैं आपको कुछ इनके बारे में प्रैक्टिस करवाता हूँ, यानी Übung। ये आपको दस जुमले नज़र आएंगे। इसमें मैंने Modal Verb इस्तेमाल नहीं किया हुआ, तो लेकिन इसका तर्जुमा लिखा हुआ है उर्दू में। तो दोस्तों आपने इनको जुमलों को पढ़ के और आपने ये अंदाज़ा लगाना है कि इसमें क्या सिचुएशन है और कौन सा Modal Verb यहाँ पर इस्तेमाल हो सकता है। मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर मजबूरी का इजहार हो तो आपने सिर्फ müssen इस्तेमाल करना है। अगर पाबंदी या इजाज़त की बात हो रही हो तो आपने सिर्फ dürfen इस्तेमाल करना है। अगर काबिलियत की, अहलियत की बात हो रही हो तो आप können इस्तेमाल कीजिएगा। तो इन चीज़ों का ज़रा ख्याल कीजिएगा। और जैसा मैंने आपको कहा, wollen और möchten ये तो दोनों इंटरचेंजेबल हैं, जहाँ पर भी wollen लगेगा वहाँ पर möchten भी लग सकता है, वो इंटरचेंजेबल है। तो इनके कुछ मतलब मैं आपको बता देता हूँ और आपने फिर इसको थोड़ी देर के लिए पॉज कर लेना है अपनी वीडियो को, और आपने कोशिश करनी है दोस्तों कि आप इसको खुद ही कीजिए। तो मैं आपको कुछ वर्ड्स की तर्जुमा बता देता हूँ और नीचे वैसे उर्दू में मुकम्मल जुमले का भी तर्जुमा लिखा हुआ है। देखिए नंबर वन, शाहिदा sehr gut singen und Gitarre spielen। Sehr gut singen यानी वेरी गुड सिंग, und Gitarre spielen यानी गिटार बजाना। Sie यानी आप, den Scheck, Scheck दोस्तों ये बैंक का जो चेक होता है उसको कहते हैं। Den Scheck, noch यानी स्टिल, unterschreiben, unterschreiben का मतलब होता है टू साइन, सिग्नेचर करना। Du mich heute besuchen, mich मतलब मुझे, heute आज, और besuchen to visit, visit करना। तो जवाब आया nein, aber morgen यानी नो बट टुमारो, आज नहीं यानी कल।
नंबर फोर, ihr essen, ihr यानी तुम लोग, किंडर बच्चों, जवाब आया ja natürlich, yes of course. Hier यानी इधर, यहाँ, Sie nicht rauchen, not smoke, और आगे लिखा हुआ है nicht raucher। दोस्तों nicht raucher का मतलब होता है smoking is not allowed. Nicht raucher, smoking की इजाजत नहीं है। तो आपने देखना है कौन सा Modal Verb यहाँ पर सबसे अप्रोप्रिएट है, सबसे मुनासिब है और वो किस पर्सन के मुताबिक लगेगा। आगे देखिए, Es ist sehr spät, it is very late, ich nach Hause gehen, यानी आ, मुझे घर जाना ज़रूरी है। अब आप देखिए क्या लगेगा। Number seven, du mit uns ins Kino gehen, हमारे, du mit uns, mit uns का मतलब है हमारे साथ, ins Kino ये इन दास कीनो को जोड़ के ना, इन दास को जोड़ के दोस्तों इंस कह देते हैं। Mit uns हमारे साथ, ins Kino यानी इनटू the cinema gehen, तो जवाब है यस गैन या गैन यानी ग्लैडली, शौक से। नंबर एट का मतलब भी समझ लीजिए, mein Arzt sagt, मेरा डॉक्टर कहता है, जागन से निकला है ये जागन कहना, mein Arzt sagt, my doctor says ich, और आगे आपने खुद लगाना है Modal Verb, viel Wasser trinken, drink a lot of water. Number nine, die Ampel ist rot, यानी the Ampel, die Ampel traffic light, rot red, traffic light is red. Sie, अब आप Modal Verb देखिए क्या लगेगा, nicht fahren, not go. और आखिरी वाला दोस्तों, ich habe leider keine Zeit, leider यानी अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, ich habe leider keine Zeit, और ich dash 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 still noch यानी स्टिल arbeiten, arbeiten यानी काम करना, टू वर्क। तो आप देखिए ये दस जुमलों में दोस्तों आपने यहाँ पर पॉज कीजिए और देखिए कि आप इसमें सही वाला Modal Verb लगा पा रहे हैं या नहीं। Modal Verb छह ही हैं, können, müssen, dürfen, sollen, wollen, möchten। तो चलिए आप इसको कोशिश कीजिए, हम चंद मिनट में दोबारा मिलते हैं।
तो दोस्तों चलिए अब इनको नज़र मारते हैं। मुझे उम्मीद है आपने सही Modal Verb लगाए होंगे, तो इसको ज़रा गो थ्रू करते हैं। पहला जुमला, Shahida kann sehr gut singen und Gitarre spielen। देखिए शाहिदा जो है ना ये थर्ड पर्सन है, यानी er es sie वाला, और यहाँ पर हम सिंगिंग की और गिटार बजाने की अहलियत की बात कर रहे हैं। तो आप कहेंगे Shahida can play very good guitar and sing. तो क्या होगा, Shahida kann sehr gut singen und Gitarre spielen। Number दो, Sie müssen den Scheck noch unterschreiben। दोस्तों चेक के ऊपर दस्तखत करने की मजबूरी होती है, अगर आप दस्तखत नहीं करेंगे तो आपको पैसे नहीं मिलेंगे, काम नहीं होगा, तो मजबूरी का इजहार है यहाँ। तो आप कहेंगे Sie müssen den Scheck noch unterschreiben। This is the most appropriate modal verb to be used here. Next, du mich heute besuchen, तो आप कह सकते हैं kannst du mich heute besuchen, यानी can you visit me today. तो जवाब आया nein aber morgen, no but tomorrow। मगर यहाँ पर दोस्तों आप नोट करेंगे कि यहाँ पर एक से ज़्यादा Modal Verb लग सकते हैं और उनकी भी सेंस बनेगी और वो बिल्कुल ठीक जवाब होगा। Willst du mich heute besuchen, क्या तुम मुझे आज मिलना चाहते हो? Möchtest du mich heute besuchen, क्या तुम आज मुझे मिलने की ख्वाहिश रखते हो? Kannst du mich heute besuchen, यानी क्या तुम मुझसे आज मिल सकते हो? तो आप देखिए ये तीनों ठीक है, यहाँ पर इन तीनों की सेंस बनती है, लेकिन बहरहाल सबसे अच्छा मुझे लगा kannst du mich heute besuchen। Number four पे आ जाएं, Möchtet ihr essen Kinder, wollt ihr essen Kinder, दोनों ठीक हैं, möchten भी और wollen भी, यानी बच्चों क्या तुम लोग खाना चाहते हो? तो जवाब आया ja natürlich, yes of course. Number five five में दोस्तों nicht rauchen की बात हो रही है, बल्कि आगे लिखा हुआ है nicht Raucher, यानी इजाजत नहीं है, तो आप कोई और Modal Verb इस्तेमाल नहीं कर सकते सिवाय dürfen के। Hier dürfen Sie nicht rauchen, आपको यहाँ पर स्मोकिंग की बिल्कुल इजाजत नहीं है। Sie dürfen hier nicht rauchen या hier dürfen Sie nicht rauchen, तो ये dürfen लगाइए। नेक्स्ट जुमला, Es ist sehr spät, यानी बहुत लेट हो गई है। देखिए ये मजबूरी का इजहार है, बहुत लेट हो गया है। Ich muss nach Hause gehen, यानी I must go home, I must go home.
Number seven, du mit uns ins Kino gehen, यानी हमारे साथ सिनेमा चलोगे या चलना चाहते हो। Möchtest du mit uns ins Kino gehen? Willst du mit uns ins Kino gehen? जवाब आया ja gern, yes gladly. तो möchten भी ठीक है, wollen भी ठीक है, ये हमेशा दोनों आपस में चले जा चल जाते हैं। Number eight, mein Arzt sagt, my doctor says. अब दोस्तों डॉक्टर तो एक एडवाइस ही करता है ना, डॉक्टर को आपको ज़बरदस्ती तो नहीं कुछ कहता, डॉक्टर कहता है भी आपको ये करना चाहिए। तो mein Arzt sagt, ich soll viel Wasser trinken. My doctor says I should drink a lot of water. My doctor says I should drink a lot of water. Number nine पे आ जाएं। Die Ampel ist rot, यानी the traffic light is red. तो दोस्तों अगर ट्रैफिक लाइट रेड हो तो आपको इजाज़त नहीं है जाने की, इसमें मजबूरी भी नहीं, बल्कि इसमें müssen इतना अच्छा नहीं है, आपको इजाज़त नहीं है, you are not allowed to go. अगर ट्रैफिक लाइट रेड हो तो आप लगाएंगे dürfen। Die Ampel ist rot, Sie dürfen nicht fahren. You are not allowed to go. और लास्ट वाला दोस्तों, ich habe leider keine Zeit. Leider यानी unfortunately, I don't, unfortunately I don't have time. तो अब अनफॉर्चुनेटली से दोस्तों आपको पता लग रहा है कि यहाँ मतलब आप करना चाहते हैं लेकिन बदकिस्मती से या पॉसिबल नहीं है, तो leider आपको बताता है कि यहाँ मजबूरी है, तो आप कहेंगे ich muss noch arbeiten, I must still, still भी आपको बताता है कि मुझे अभी भी मजीद काम करने की मजबूरी है। Ich muss noch arbeiten. Ich habe leider keine Zeit, मेरे पास बदकिस्मती से कोई वक्त नहीं है। Ich muss noch arbeiten, मुझे अभी काम करना ज़रूरी है या काम करने की मजबूरी है। तो दोस्तों ये छह Modal Verb हैं, इसको ज़रा गो थ्रू कर लीजिएगा। Modal Verbs की कॉन्जुगेशन, उनका इस्तेमाल, उनके W-Frage, उनके स्टेटमेंट, उनके Ja Nein Frage। तो Modal Verb मुश्किल नहीं है, सिर्फ छः Modal Verb हैं। और जैसा मैंने बताया ये एक्सप्रेस करते हैं कोई पाबंदी या कोई ख्वाहिश या कोई एबिलिटी वगैरह, तो आप इनको गो थ्रू कर लीजिएगा, तो इंशाल्लाह आपको टेक्स्ट में प्रॉब्लम नहीं होगी। ये जहन में रखिए कि Modal Verb बोलने में और टेक्स्ट में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखिएगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको आज के लेसन में Modal Verbs क्लियर हो गए होंगे। तो इंशाल्लाह आपसे अनकरीब अगले लेसन में मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।